नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में होम आइसोलेशन के मरीजों के लिए गाइडलाइन जारी। यदि आप कोविड पॉजिटिव हैं और होम आइसोलेशन में हैं तो आपको अपने स्वास्थ्य की नियमित मॉनिटरिंग खुद करनी होगी। होम आइसोलेशन के दौरान नियमित रूप से शरीर के तापमान, ऑक्सीजन सेचुरेशन व सांस की गति की जांच करते रहे। खुद के इलाज से बचे। स्वास्थ्य मंत्रालय ने होम आइसोलेशन में रहने वाले मरीज व उनके परिजनों के लिए संशोधित दिशा निर्देश जारी किया है। इसमें कहा गया है कि बिना लक्षण व हल्के लक्षण वाले मरीज होम आइसोलेशन में स्वास्थ्य की मॉनिटरिंग करते रहे। अन्य बीमारियों की जो दवा चल रही है उसे चालू रखें। यदि पैरासीटामोल की रोज अधिकतम चार खुराक के बाद भी बुखार कंट्रोल नहीं हो रहा है तो डॉक्टर से संपर्क करें। डॉक्टरी परामर्श के बगैर खून जांच, एक्सरे आदि न कराएं। झारखंड में 90 प्रतिशत से अधिक मरीज घर में नहीं है गंभीर। राज्य में भले ही वर्तमान कोरोना संक्रमितों में बहुत कम को ही अस्पताल में भर्ती होना पड़ रहा है, लेकिन इसके बावजूद राज्य सरकार ने संक्रमण बढ़ने पर मरीजों के इलाज की पुख्ता तैयारी की है। बता दें, राज्य के विभिन्न जिलों में कुल अट्ठाईस हजार दो सौ इकसठ बेड कोरोना मरीजों के लिए इलाज के लिए सुरक्षित रखे गए हैं। हालांकि वर्तमान में कुल संक्रमितों में नब्बे प्रतिशत से अधिक संक्रमित होम आइसोलेशन में हैं। अच्छी बात यह है कि जो अस्पतालों में भर्ती हैं वह भी गंभीर नहीं हैं। इधर राज्य सरकार ने बड़ी संख्या में मरीजों के होम आइसोलेशन में रहने के कारण इस बार भी उन्हें ऑनलाइन चिकित्सीय परामर्श देने की तैयारी की है। जेएसएससी नियुक्ति नियमावली मामले में तेरह को सुनवाई। झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग की नियुक्ति परीक्षा की संशोधित नियमावली को चुनौती देने वाली याचिका की सुनवाई टल गई है। बता दें, यह मामला chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध था। इस मामले में प्रार्थी की ओर से अदालत से आग्रह किया गया कि यह मामला बहुत गंभीर है। जेएसएससी की ओर से नई नियुक्ति नियमावली के तहत कई विज्ञापन जारी कर दिया है, इसलिए इस मामले में अतिशीघ्र सुनवाई की जाए। बता दें, इस पर अदालत ने 13 जनवरी को सुनवाई की तिथि निर्धारित की है। हालांकि इस मामले में राज्य सरकार की ओर से जवाब दाखिल नहीं किया गया है। सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के लंबित आवेदनों का जल्द होगा निपटारा। आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत लंबित नौ लाख पंचानवे हजार आवेदनों का जल्द निपटारा किया जाएगा। इसमें से जो विषय राज्य सरकार के अंतर्गत है उन्हें जल्द निपटाने का आदेश मुख्यमंत्री hemant soren ने दिया है। मांगी गई जो सेवाएं केंद्र सरकार की योजनाओं से जुड़ी है उन्हें भी केंद्र सरकार से अधिकारियों के साथ समन्वय करते हुए जल्द निपटारा करने का प्रयास किया जा रहा है। बता दें, मुख्यमंत्री hemant soren ने शुक्रवार को सरकार आपके द्वार और वित्तीय वर्ष 2021-22 के आय व्यय की प्रगति की समीक्षा करेंगे।
झारखंड सरकार के निर्देश पर स्कूलों में जाति प्रमाण पत्र बनना शुरू। राज्य सरकार के निर्देश के बाद राजधानी के छह स्कूलों में पायलट प्रोजेक्ट के तहत जाति प्रमाण पत्र बनाने का काम शुरू हो गया है। बता दें, इसमें छठी से बारहवीं कक्षा में नामांकित बच्चों के जाति प्रमाण पत्र बनाया जा रहा है। इन छह स्कूलों में राजकीयकृत मध्य विद्यालय पंडरा, उत्क्रमित उच्च विद्यालय हटिया, अमर शहीद ठाकुर विश्वनाथ सहदेव जिला स्कूल, उत्क्रमित प्लस टू स्कूल विद्यालय उचरी, कस्तूरबा बालिका आवासीय विद्यालय मांडर, आवासीय विद्यालय बुड्डू शामिल हैं। एचईसी कर्मी 10 जनवरी को मुख्यालय का घेराव करेंगे। एचईसी कर्मियों के बकाया भुगतान अब तक निर्णय नहीं लिए जाने पर कामगारों का आक्रोश बढ़ गया है। बता दें, अब आंदोलन तेज करने का निर्णय लिया गया है। इसके तहत 10 जनवरी को एचईसी मुख्यालय का घेराव किया जाएगा। यह निर्णय एचईसी बचाओ मजदूर जन संघर्ष समिति की गुरुवार को हुई बैठक में लिया गया। बैठक को संबोधित करते हुए पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध कांत सहाय ने कहा कि मोदी सरकार की जन विरोधी नीतियों के कारण एचईसी पर बंदी की तलवार लटकी हुई है। कोविड गाइडलाइन का पालन कराने को लेकर ट्रेन में चला अभियान। कोविड के संक्रमण से बचने के लिए कोविड गाइडलाइन का पालन करने को लेकर जागरूकता अभियान चलाया गया। अभियान गुरुवार को लोहरदगा पैसेंजर ट्रेन और लोहरदगा स्टेशन में चलाया गया। पूरे अभियान का संचालन रेलवे सुरक्षा बल ने किया। इसमें आरपीएफ की दो मेरी सहेली टीम ने भी हिस्सा लिया। इस दौरान लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की सलाह दी गई। इसके अलावा लोगों को चलती ट्रेन में न चढ़ने, चलती ट्रेन में बोगी के गेट पर यात्रा न करने की सलाह दी गई। सरना धर्म कोड पर 23 फरवरी को विशाल धरना। 6 फरवरी को नगड़ा टोली सरना भवन में सेमिनार होगा, जिसमें सीएनटी एक्ट में थाना क्षेत्र के वैधता समाप्त करने, जाति प्रमाण पत्र की विसंगतियों को दूर करने और आदिवासी महिलाओं द्वारा गैर आदिवासी पुरुष से विवाह करने पर उसके एसटी अधिकारों को समाप्त करने पर चर्चा की गई। बता दें, यह जानकारी गुरुवार को सरना भवन में हुई प्रेस वार्ता में दी गई। आयोजन राष्ट्रीय आदिवासी इंजीनियर्स धर्म समन्वय समिति भारत ने संयुक्त रूप से किया। मुख्य संयोजक अरविंद उरांव ने बताया कि आदिवासियों के धर्म कॉलम को लेकर 23 फरवरी को दिल्ली के जंतर मंतर में विशाल धरना होगा। पाकुड़ सड़क हादसे पर झालसा ने लिया संज्ञान। पाकुड़ में 5 जनवरी को हुई भीषण सड़क दुर्घटना पर झालसा के कार्यपालक अध्यक्ष जस्टिस अपरेश कुमार सिंह ने संज्ञान लिया है। पाकुड़ जिले के अमड़ापाड़ा स्थित करमडीहा गांव में धुंध के कारण यात्री बस एवं ट्रक के बीच भीषण टक्कर हुई थी, जिसमें कुल सत्रह यात्रियों की मौत घटनास्थल पर ही हो गई थी एवं तीस यात्री घायल हुए थे। बता दें, इस घटना पर झालसा के कार्यपालक अध्यक्ष ने संज्ञान लेते हुए जिला विधिक सेवा प्राधिकार पाकुड़ को दिशा निर्देश दिया है। झारखंड में गुरुवार को तीन हजार सात सौ चार मरीज मिले हैं, जबकि चार सौ पैंतीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या चौदह हजार दो सौ अंठावन है। भारत में एक लाख बारह हजार पाँच सौ नवासी नए केस मिले हैं, जबकि तीस हजार पाँच सौ चौहत्तर मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख अड़सठ हजार चार सौ पैंतीस है।
झारखंड में मिले 3,704 मरीज इस प्रकार हैं। रांची 1309, पूर्वी सिंहभूम 722, बोकारो दो सौ उनतीस, हजारीबाग 120, धनबाद एक सौ छियासठ, रामगढ़ एक सौ अट्ठाईस, कोडरमा चौरासी, पश्चिमी सिंहभूम 103, पलामू 60, देवघर एक सौ बहत्तर, गुमला 26, गिरिडीह 18, खूंटी 77, लातेहार सैंतालीस, सिमडेगा एक सौ बत्तीस, सरायकेला खरसावां तिरसठ, गढ़वा अंठावन, लोहरदगा चालीस, चतरा चौवालीस, गोड्डा उनतीस, जामताड़ा उन्नीस, साहिबगंज पाँच, दुमका सैंतालीस, पाकुड़ में छः मरीज। पीएम मोदी को हिंदुस्तान में डर लग रहा तो चले जाए पाकिस्तान, इरफान अंसारी। झारखंड के कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी ने एक बार फिर विवादित बयान दिया है। बता दें, पंजाब में पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक मामले पर एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि पीएम मोदी को हिंदुस्तान में डर लग रहा है तो उनको पाकिस्तान चले जाना चाहिए। पाकिस्तान में वह सुरक्षित रह पाएंगे तो मैं उनको पाकिस्तान जाने के लिए टिकट दूंगा। बता दें, दिल्ली में कांग्रेस विधायक ने कहा कि इस देश में वही रहेगा जो सभी राज्य के लोगों को सम्मान करेगा। पीएम मोदी सभी राज्यों के लोगों का सम्मान नहीं करते। पंजाब में उनकी रैली में भीड़ नहीं थी, इसलिए वे लौट आए। झारखंड के शिक्षक अपने गृह जिला में होंगे स्थानांतरण। राज्य के शिक्षकों को फिर से अंतर जिला स्थानांतरण का अवसर मिलेगा। बता दें, उनका गृह जिला में भी स्थानांतरण हो सकता है। शिक्षक स्थानांतरण नियमावली 2019 में संशोधन के प्रस्ताव को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता मंत्री जगरनाथ महतो ने अपनी स्वीकृति दे दी है। अब नियमावली कार्मिक व विधि विभाग को भेजी जाएगी। शिक्षा मंत्री ने शिक्षक स्थानांतरण नियमावली में संशोधन का निर्देश दिया था। इसके बाद शिक्षा विभाग द्वारा नियमावली में संशोधित के लिए कमेटी गठित की गई थी। कमेटी ने नियमावली में संशोधन का प्रस्ताव तैयार कर विभागीय सचिव को सौंपा था। प्रधानमंत्री आवास योजना में 2000 घूस लेते गिरफ्तार। एसीबी ने प्रधानमंत्री आवास योजना के कोऑर्डिनेटर को घूस लेते गिरफ्तार किया है। बता दें, गुरुवार को रांची एसीबी की टीम ने कार्रवाई करते हुए चान्हो प्रखंड कार्यालय में प्रधानमंत्री आवास योजना के कोऑर्डिनेटर राजेश कुमार को 2000 रुपये घूस लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री आवास योजना के कोऑर्डिनेटर राजेश कुमार ने प्रधानमंत्री आवास योजना के लाभुक से 2000 रुपये घूस की मांग की थी, जबकि लाभुक घूस देने को तैयार नहीं था। उग्रवादियों को सामग्री पहुंचाने वाले आधा दर्जन गिरफ्तार। रांची पुलिस को उग्रवादियों के खिलाफ बड़ी सफलता हाथ लगी है। बता दें, रांची पुलिस ने आधा दर्जन उग्रवादियों को गिरफ्तार कर लिया और पूछताछ कर रही है। रांची एसएसपी को जानकारी मिली है कि यह उग्रवादी प्रतिबंधित संगठन पीएलएफआई के उग्रवादियों को खाने पीने का सामान पहुंचाने जा रहे थे। इसी सूचना के आधार पर पुलिस ने कई उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। हालांकि पुलिस के वरीय पदाधिकारी इस मामले को लेकर बोलने से बच रहे हैं।
झारखंड विधानसभा की सीटें बढ़ाकर 160 करने की मांग। झारखंड विधानसभा के नए भवन में 160 विधायकों के लिए सरकार अत्याधुनिक तकनीकी व्यवस्था का इंतजाम करेगी। विधायक बगैर कागजात के सदन के अंदर हाजिर होंगे। सवाल जवाब से लेकर सभी आवश्यक कागजात उन्हें उनके टेबल पर इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से उपलब्ध हो जाएगा। बता दें, उच्च तकनीकी व्यवस्था से लैस सभी सीटें ई विधान के तहत अत्याधुनिक व्यवस्था से सुसज्जित होगी। सरकार के भवन निर्माण विभाग को इसकी जिम्मेदारी मिली है। अभी इनमें सिर्फ इक्यासी निर्वाचित विधायक ही बैठेंगे, शेष नवासी विधायक कब आएंगे यह तय नहीं है। बता दें, विधानसभा की सीटें बढ़ेगी तभी 160 विधायक यहां बैठेंगे। झारखंड में 9 को भारी बारिश अलर्ट जारी। झारखंड के कई जिलों में जारी कड़ाके की ठंड के बीच 9 जनवरी और 10 जनवरी को बारिश के आसार जताए जा रहे हैं। इन दो दिनों में कई इलाकों में बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने राज्य के कुछ इलाकों में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश की संभावना जताई है। वहीं जनवरी माह में ठंड का असर लंबे समय तक रहने का अनुमान है। मौसम विभाग ने झारखंड के गढ़वा, पलामू, चतरा, लातेहार, लोहरदगा, रांची और खूंटी में बारिश की संभावना जताई है। मौसम विभाग के ताजा आंकड़ों के अनुसार गुरुवार को झारखंड का न्यूनतम तापमान देवघर का 9.7 डिग्री, इसके अलावा डाल्टनगंज का 10 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। झारखंड के कई क्षेत्रों में उग्रवादियों की चल रही सरकार, बाबूलाल मरांडी। झारखंड के पश्चिम सिंहभूम जिले के चक्रधरपुर के गोइलकेरा में दो दिनों पहले पूर्व विधायक गुरुचरण नायक पर हुई नक्सली हमले की घटना को लेकर भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने पूरी व्यवस्था पर सवाल खड़ा किया है। गुरुवार को रांची में भाजपा प्रदेश मुख्यालय में मीडिया से बातचीत में बाबूलाल मरांडी ने आरोप लगाया कि राज्य के कुछ क्षेत्रों में उग्रवादियों की समानांतर सरकार चल रही है, उग्रवादियों का राज चल रहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी या तो उग्रवादियों से डरे हुए हैं या घिरे हुए। यह भी कहा कि मुख्यमंत्री यदि डरे हुए हैं तो उग्रवादियों पर काबू पाए। कोयला लदे मालगाड़ी के इंजन में लगी आग। डीवीसी द्वारा बांझेडीह में संचालित कोडरमा थर्मल पावर स्टेशन में कोयला पहुंचाने के लिए धनबाद से लोड होकर चली कोयला लदे मालगाड़ी के इंजन में गुरुवार को अचानक आग लग गई। हालांकि समय रहते आग पर नजर पड़ जाने के बाद बड़ा हादसा टल गया। जानकारी के अनुसार जलता हुआ इंजन ट्रेन के साथ केटीपीएस के गेट नंबर दो पर पहुंचने वाला ही था। इससे पहले लोगों ने इंजन से धुआं निकलता देखा, तुरंत इसकी सूचना रेल प्रशासन को दी। सूचना मिलते ही इस मालगाड़ी को प्लांट में प्रवेश करने से पहले ही रोक दिया गया। एक्सएलआरआई के 22 स्टूडेंट कोरोना संक्रमित, हॉस्टल खाली करने का आदेश। नए साल में झारखंड में हर दिन कोरोना संक्रमित की संख्या में बढ़ोतरी हुई है। बता दें, गुरुवार को जमशेदपुर के बिजनेस स्कूल एक्सएलआरआई में 22 कोरोना संक्रमित मिले हैं। सभी स्टूडेंट हैं। इसके बाद एक्सएलआरआई प्रबंधन ने हॉस्टल बंद करने का निर्देश दिया। अब हॉस्टल बंद होने के कारण सभी स्टूडेंट अपने अपने घर वापस लौट रहे हैं।
टाना भक्तों ने लातेहार डीसी ऑफिस का किया घेराव। अपने हक एवं अधिकार को लेकर लातेहार जिला के टाना भक्तों ने गुरुवार को डीसी ऑफिस का घेराव किया। इस दौरान नाराज टाना भगत जिला प्रशासन पर वादा खिलाफी का आरोप लगाकर विरोध जता रहे थे। नाराज टाना भक्तों ने डीसी ऑफिस के मुख्य द्वार पर ताला लगाना चाहा। इस दौरान अधिकारी नाराज टाना भक्तों को समझाते दिखे। बता दें, गुरुवार को लातेहार जिला के टाना भगत डीसी ऑफिस के पास इकट्ठा होने लगे। टाना भगत समाहरणालय भवन की सीढ़ियों से होते हुए डीसी ऑफिस के बाहर पहुंच गए। इस दौरान जिला प्रशासन समेत डीसी के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते हुए जोर जोर से घंटी बजाकर अपना विरोध जता रहे थे। पाकुड़ सड़क हादसे में साहेबगंज के सभी सात मृतकों के परिजनों को मिला एक एक लाख का मुआवजा। झारखंड के पाकुड़ जिले के आमरापाड़ा में घने कोहरे की वजह से बुधवार को बस और गैस सिलेंडर से लदे ट्रक के बीच आमने सामने की टक्कर में सत्रह लोगों की मौत मामले में साहेबगंज के सात मृतकों के परिजनों को गुरुवार को एक एक लाख रुपए मुआवजा दिया गया। बता दें, ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम समेत अन्य प्रतिनिधियों ने मृतकों के आश्रितों को मुआवजा राशि दी। आपको बता दें कि मृतकों में 16 झारखंड के और एक मृतक बंगाल का था। कर्मचारी चयन आयोग की परीक्षा नौ को रांची में। भारत सरकार कर्मचारी चयन आयोग कोलकाता की संयुक्त माध्यमिक स्तरीय परीक्षा 9 जनवरी को रांची के विभिन्न केंद्रों पर होगी। परीक्षा प्रथम पाली में सुबह 11 से 12 बजे तक होगी। बता दें, परीक्षा चार केंद्रों में होगी। कदाचार मुक्त परीक्षा के लिए परीक्षा केंद्र के आसपास 9 जनवरी को निषेधाज्ञा लागू कर दी गई है। रांची के एसडीओ ने इसका आदेश जारी कर दिया है। परीक्षा केंद्रों के 200 मीटर के दायरे में निषेधाज्ञा लागू रहेगी। रांची सदर अस्पताल बनेगा कोविड अस्पताल। राजधानी रांची के सदर अस्पताल को जल्द ही कोविड अस्पताल में तब्दील कर दिया जाएगा। शहर में कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों को लेकर यह निर्णय लिया जा रहा है। इसके लिए अस्पताल प्रबंधन ने अपनी ओर से कमर कस ली है। सदर अस्पताल में कोरोना मरीजों को कोई परेशानी न हो, इसके लिए अस्पताल प्रबंधन ने ठोस कदम उठा रहा है। सदर अस्पताल में मरीजों की सुविधा के लिए अस्पताल प्रबंधन ने टेंट पंडाल और लोगों को टेस्ट कराने में कोई परेशानी न हो, इसके लिए अतिरिक्त स्वास्थ्य कर्मियों की तैनाती की जा रही है। कोडरमा में कोचिंग बंद कराने गई टीम का विरोध। कोडरमा शहर में कुछ कोचिंग संस्थानों के संचालित होने की सूचना पर उन्हें बंद कराने गुरुवार को प्रशासनिक टीम पहुंची तो विरोध का सामना करना पड़ा। ऐसे में ओवरब्रिज के पास कुछ देर के लिए हंगामा की स्थिति बन गई। बता दें, पुलिस प्रशासन की टीम ने किसी तरह मामले को शांत कराया। साथ ही कोचिंग संचालकों को सख्त हिदायत दी कि अगर आगे से कोचिंग खुला मिले तो कार्रवाई होगी। जानकारी के अनुसार गाइडलाइन का पालन करवाने के लिए नगर प्रशासक विनीत कुमार और तिलैया थाना प्रभारी अजय कुमार सिंह ओवरब्रिज के आसपास संचालित कोचिंग सेंटरों को बंद कराने पहुंचे थे। धन्यवाद। ऐसे में हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या कोचिंग संस्थान को चालू रखना चाहिए या बंद ही रखना चाहिए। आप अपनी प्रतिक्रिया हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। Thank you.